Hello, hello everyone. Good evening to all and thank you for 10,000 K subscriber. Welcome to my channel that is Nursing Gyan. Myself I am Mr. Vaibhav Bhosale. तो बहुत दिन से मैं वीडियो नहीं बनाया, उसके पीछे ऐसा रीज़न है कि हमारा घर में एक medical इश्यू आता मेरे भाई के रिलेटेड, तो मैंने videos नहीं बनाए थे। तो आज से हम अच्छे अच्छे वीडियो बनाते जाएंगे और एक बार तो मैं आपको लेके चलता हूँ गूगल क्रोम के ऊपर। आप उसके ऊपर अगर टाइप कर टाइप करोगे eye Flu करके, तो रिसेंटली eye Flu के इतने केसेस हुए। The times of India बोलता है seven home remedies that can help prevent eye flu. Indian Express बोलता है conjunctivitis cases surge after heavy rain, what precaution should we take to prevent redness, blurred vision, discomfort of eye. India dot com बोलता है eye flu in Delhi, why are conjunctivitis case rising in children. Then the Tribune बोलता है 125 eye flu cases in Mohali. Chandigarh में 1186 eye flu cases in a week, एक वीक में चंडीगढ़ में 1186 हाई केसेस है। उसके बाद में ways to prevent eye flu during rain, eye flu cases rise amid floods in India, conjunctivitis cases on rise. तो बहुत सारे न्यूज़ चैनल्स जो है बहुत सारे पर्टिकुलरली एरिया में है, तो eye Flu और Conjunctivitis और pink eye बढ़ते ही जा रहा है। तो मैं आज पर्टिकुलरली डिस्कस करने जा रहा हूँ कि ये pink eye और Red eye और Conjunctivitis और इसको एक eye Flu भी बोलते हैं, तो उसके रिलेटेड मैं ये particularly eye flu, pink eye, जैसे कि मैं लिख रहा हूँ Conjunctivitis ये क्या है और इसको कैसे लाइक क्या सिम्टम्स रहते हैं, कैसे इसको ट्रीटमेंट करना है और इसके पर्टिकुलरली क्या प्रिवेंटिव एस्पेक्ट्स आते हैं, उसके रिलेटेड हम आज डिस्कस करेंगे। तो what is conjunctivitis और eye Flu और pink eye, मतलब इसका मीनिंग क्या है। It is a type of infection infectious disease affecting your eyes due to virus और bacteria. Eye flu is rising in India, Maharashtra और even in Dhule due to recent flood और क्लाइमेट चेंजेस। मतलब एक सिंपल सा वायरस और बैक्टीरियल डिसीज है जो कि ज़्यादातर फ्लड से फैल रहा है। ऑल ओवर इंडिया है, महाराष्ट्र में थोड़ा ज़्यादा बारिश है तो महाराष्ट्र में भी है। सिम्टम्स क्या क्या है इसके आप देख सकते हो। रेडनेस ऑफ eye, क्लियरली इधर देख सकते हो, Red eye रहते हैं, स्वेलिंग ऑफ आईलिड्स, आईलिड्स भी कम्प्लीटली ऐसा थोड़ा स्वेल हो जाते हैं। उसके बाद ईची eyes, जब रेडनेस और स्वेलिंग हो जाता है ना ऑटोमेटिकली वो थोड़ा ऐसा मतलब आ, वो ईची हो जाते हैं तो खुजाता है, तो वो भी एक खुजलीपन और एक इचिंगनेस eye में आ, रहता है। बच्चों ज़्यादा खुजाते हैं तो ज़्यादा रेडनेस दिखने लगता है। Then symptoms, उसके अलावा भी सिम्टम्स रहते हैं। <clears throat> लाइक येलो और वाटरी डिस्चार्ज भी रहता है। थोड़े थोड़े बच्चों में देखा तो थोड़ा वाटरी डिस्चार्ज रहता है, येलो डिस्चार्ज थोड़ा डेंजरस माना जाता है। उसके बाद में स्टिकी आईलिड, एक एक बार देख सकते हो आप, अगर आपने अच्छे से क्लीन नहीं किया है तो स्टिकी भी बन जाता है, उससे ज़्यादातर इन्फेक्शन और ज़्यादा बढ़ने का खतरा रहता है। उसके अलावा फीवर इन चिल्ड्रन, मतलब थोड़े बच्चों में जो भी है टेम्परेचर ज़्यादातर हमने भी देखा है, धुले में भी मैं पीडियाट्रिक ओपीडी में ही काम करता हूँ, तो उधर हमने आउट ऑफ हंड्रेड थर्टी फोर्टी तो Conjunctivitis के केसेस ही हम देखते हैं। तो उसके बाद में सर ये तो मालूम हो गया, लेकिन इसका ट्रीटमेंट क्या है? तो उसका ट्रीटमेंट ये है कि use eye wipes to clean the eyes. अगर आँख में डिस्चार्ज आ रहा है या आप आँख स्टिकी हो गए तो क्लीन वाइप्स यूज़ कीजिए। Don't rub your eyes, eyes ज़्यादा रब नहीं करना है क्योंकि उससे और इरिटेशन हो के और इन्फेक्शन फैल सकता है और रेडनेस फैल सकता है। तो इसलिए यूजुअली क्या करना चाहिए, आँख को अगर आपको इरिटेट भी होने लगे तो क्लीन पानी से नहीं तो क्लीन वाइप से आपको क्लीन करना है, उसको रब नहीं करना है। उसके बाद यूज़ प्रोटेक्टिव ब्लैक Goggles. आपने देखा है जो भी ophthalmologist है यूजुअली वो प्रोटेक्टिव ब्लैक गॉगल एडवाइस करते हैं क्योंकि ये कॉन्टेजियस डिसीज़ है। तो यू प्रोटेक्ट मतलब आप अगर Goggles डाला है तो यूजुअली कॉन्टेजियसनेस आप प्रिवेंट कर सकते हो। Avoid use of contact lens. Contact lens भी ज़्यादा नहीं पहनना चाहिए क्योंकि कॉन्टैक्ट लेंस से और ज़्यादा इरिटेट होकर और ज़्यादा ये तकलीफ दे सकता है। <clears throat> Consult doctor for eye drops. Usually Ciplox eye drops is preferably used. इधर देख सकते हो आप सिप्रोफ्लॉक्सासिन करके आई ड्रॉप दिया। यूजुअली हम ये धुले में यूज़ करते हैं, बट आप आपके डॉक्टर जो भी रहते हैं उनको कंसल्ट करके ही आप अपना पर्टिकुलर आई ड्रॉप्स यूज़ कीजिए। उसके बाद में आप क्या कर सकते हो, ophthalmologist को भी आप मिल सकते हो। इधर देखा एक पर्टिकुलरली ophthalmologist जो कि आँख के रिलेटेड आपको अच्छे से बता सकते हैं। Consult an ophthalmologist if you develop blurring of vision, increase in severity of symptoms or develop eye flu after recent eye surgery. मतलब आपको अगर बहुत ज़्यादा मतलब बर्न हो रहा है eye, मतलब जल जलने जैसा हो रहा है और सीवियरिटी ऑफ सिम्टम्स बढ़ रहे हैं और रिसेंटली आपका अगर सर्जरी हुआ है तो ophthalmologist को मिल के आप ज़रूर दिखा सकते हो। तो नेक्स्ट चलते हैं प्रिवेंशन की तरफ। Prevention is better than cure, ये सबको मालूम ही है। तो प्रिवेंटिव एस्पेक्ट में हम क्या क्या आपको बोल सकते हैं। फर्स्ट, आपके हाथ जो भी है वो अच्छे से क्या करना है, क्लीन वाटर में धोना है। Wash your hands regularly with use soap and sanitizer. आपको सैनिटाइजर और सोप भी यूज़ करना है। प्रिवेंशन के लिए आप क्या कर सकते हो, गॉगल यूज़ कर सकते हो, आप आँख को रब करना बंद कर सकते हो। So use protective goggles and avoid touching of eyes. मतलब आप आँख को ज़्यादा टच भी नहीं करना चाहिए और गॉगल पहना तो particularly dark goggle, dark goggle black goggle से क्या होता है वो कॉन्टेजियसनेस फैलता नहीं है, तो इसलिए ब्लैक गॉगल यूज़ करना आ, मतलब यूजुअली प्रेफरेबल है कंपेयर टू अदर Goggles. उसके बाद में प्रिवेंटिव एस्पेक्ट जो भी आता है that is related to और डोंट शेयर योर टॉवेल, मतलब आपका जो भी टॉवेल है या करचीप, आप हैंड करचीप बोलते हैं ना, वो यूज़ कर सकते हो। इवन बेडशीट हो या कोई भी पर्सनल आइटम्स हो जिसमें जो भी एक आंखों के कांटेक्ट में आता है तो वो पर्टिकुलर चीज़ें आप शेयर नहीं करना चाहिए। तो इसमें लिखा है don't share towel, handkerchief and bedsheet with infected person. मतलब इवन इतने नहीं, जो भी आपके लाइक कांटेक्ट में आते हैं, लाइक क्लोथ हो या कोई शर्ट्स हो या बेडशीट्स हो, करचीप्स हो या अदर देन दिस कोई भी कांटेक्ट में आता है तो वो यूजुअली क्या करना चाहिए, शेयर नहीं करना चाहिए। और कीप योर सराउंडिंग क्लीन, मतलब आपका जो भी सराउंडिंग है जिधर आप रहते हो उसको क्लीन रखना है, क्योंकि वो अगर डर्टी रहा तो और इन्फेक्शन भी बढ़ सकता है। और क्राउडेड एरियाज़ और स्विमिंग पूल में जाना बंद कर दीजिए, क्योंकि क्राउडेड एरियाज़ में गए तो आपके वजह से, आपको अगर हुआ है तो आपके वजह से दूसरों को भी होने का चांस रहता है। और स्विमिंग पूल में गए तो भी क्या होता है, एक तो पानी जो भी स्विमिंग पूल का रहता है वो क्लोरिनेटेड रहता है, और, और वो छोड़ के ज़्यादा बाकी के भी बच्चे रहते हैं तो उनको भी स्प्रेड होने का एक चांस रहता है। तो इसलिए क्या करना चाहिए, जो भी स्विमिंग पूल है और क्राउडेड एरिया उधर जितना हो सके उतना आप जाने का डायरेक्टली बंद ही कर दीजिए। डोंट यूज़ हर्ब्स और जूसेस। थोड़े बच्चे और थोड़े पेरेंट्स क्या करते हैं, हर्ब्स और जूसेस आंखों में डालते हैं, है ना। थोड़े पर्टिकुलरली हर्ब्स है जो बोले गए कि अच्छे, तो ये डॉक्टर को कंसल्ट करके ही आप ये पर्टिकुलर चीज़ें यूज़ कीजिए। मेरे हिसाब से तो कोई भी हर्ब्स से कम नहीं होता। उसके बाद में अगर आपके बच्चे को अगर आए हैं तो स्कूल को जाना भी आप क्या कर दीजिए, उसका बंद कर दीजिए, ताकि दूसरे बच्चों को ना हो। तो स्कूल जाना, अगर आइसोलेट रहना ये बेहतर है। And thank you, thank you so much for watching this particular video. Hope you have liked this video and please share and subscribe this channel.